नमस्कार, क्विक न्यूज में आपका स्वागत है। खबर है Pterodactyls के सबसे पुराने जीवाश्म की पहचान। हाल ही में जर्मनी के उड़ने वाले सरीसृप Pterodactyls के सबसे पुराने जीवाश्म की पहचान की गई है। दरअसल फॉसिल रिकॉर्ड जर्नल में प्रकाशित एक अध्ययन ने निर्धारित किया है 2014 में जर्मनी में खोजे गए डायनासोर्स के चचेरे भाई के अवशेष इस प्रजाति का सबसे पुराना और ज्ञात जीवाश्म है। प्रजाति का नाम है Pterodactylus, जो Pterosaurs या उड़ने वाले सरीसृपों में से एक माना जाता है। 2014 में जर्मनी के Bavaria के एक छोटे से शहर पेंटन के पास चूना पत्थर की खदान में मिला जीवाश्म अन्य Pterodactylus नमूनों की तुलना में लगभग एक मिलियन वर्ष पुराना है। पेंटन के पास पाए गए Pterodactylus की खोपड़ी पाँच सेंटीमीटर की है। इसका मतलब है कि यह एक उपवयस्क था जो कि काफी दुर्लभ है। यह प्रजाति 227 से छियासठ मिलियन वर्ष पूर्व के बीच लगभग 160 मिलियन से अधिक वर्षों में से मौजूद थी। इस Pterosaurs के पंख एक से 12 मीटर तक फैले हुए थे। आपको बता दें, दक्षिणी जर्मनी के Bavaria में Solnhofen चूना पत्थर की खदान में 200 से अधिक साल पहले का Pterodactylus पाया गया था। जब सत्रह सौ चौरासी में इतालवी प्रकृतिवादी कोसिमो एलेसेंड्रो कोलिनी द्वारा इसका वर्णन किया गया था तो इस जीवाश्म को एक जलीय जानवर माना गया था। लेकिन 25 वर्षों के बाद वैज्ञानिक जॉर्ज क्यूवियर ने पाया कि यह एक उड़ने वाला सरीसृप था जो एक ऐसे समूह से संबंधित था जिसका वर्णन पहले कभी नहीं किया गया था। Pterodactylus अब एक प्रतिष्ठित प्रजाति माने जाते हैं। गौरतलब है कि खदान की चट्टानें सिलिकेट चूना पत्थर की हैं जो ऊपरी किम मेरिडियन चरण लगभग एक सौ बावन मिलियन वर्ष पूर्व की हैं। इसके पहले Pterodactylus केवल दक्षिणी जर्मनी की छोटी चट्टानों में पाया गया था जो टिथोनियन चरण से संबंधित था, जो किम मेरिडियन चरण के बाद का काल है।
हिंदी में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.